फ्रीमसी भाईवें बेहनों, आज की इस ने वीडियो में हम आप लोगों का स्वागत करते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि बाइबिल के द्वारा प्रवेशु हमको सबसे बड़ी आग्या के बारे में क्या बताते हैं हमारे जीवन में प्रवेशु की सबसे बड़ी आग्या क्या है बाइबिल के वचन के द्वारा हम आज की इस वीडियो में जानेंगे संत लुकस अध्यादस आयत नमर 25 लेकर 27 तक परते हैं किसी दिन एक सास्त्री आया और इशा की प्रिक्षा लेने के लिए उसने यह प्रशन पूछा ग्रुवर अंतत जीवन का अधिकारी होने के लिए मुझे क्या करना चाहिए इसी दिन क्या हुआ कि एक अधिकारी आया और प्रवेश्व की प्रिक्षा लेने के लिए पूछा, गुरुगर मुझे जिवर की अधिकारी होने के लिए क्या करना पड़ेगा, क्या करना चाहिए, प्रवेश्व ने उससे पूछा कि तुम सहिंतम में क्या पढ़ते हो, क्या सारी सक्ति, अपने सारी बुद्धी से प्यार करो, और अपने परोशों को भी अपने समान प्यार करो, तो इस पर प्रवेश्व ने उनसे कहा, तुमने बिल्कुल ठीक कहा है, यही करो और तुम जीवन प्राप्त करोगे, तो दोस्तों सबसे बड़ी आग्या हैं हमारे जीव जगडा या मार पिट करें, अपने प्रोशों को अपने समान प्यार करो, और प्रवो की आग्याओं उपर चलो, जब हम प्रवो को प्रेम करेंगे तो हम उसको सारी आग्याओं उपर चलेंगे, ऐसा नहीं कि हम प्रेम करते हैं, लेकिन हम उसके आग्याओं के खिलाब चलत तो अगर हम उसकी आग्याओं को मानते हैं, तभी हम जानेंगे कि हम प्रवेश से प्रेम करते हैं, ऐसा नहीं कि हम लोग बोलते हैं कि हम प्रेम करते हैं, हम अपने अंदर बोलते हैं कि हम प्रेम करते हैं, लेकिन उसके खिलाफ हम इधर गाली दे रहे हैं, लडाई जगड़ नहीं करेंगे अपने प्रोश्यों को प्यार करेंगे तो दोस्तों यह थी प्रवेश्व की सबसे बड़े आग्या है कि अपने प्रवेश्वर को सारे हिर्दे अपनी सारी आत्मा सारी सक्ति और सारी बुद्धि से प्रेम करो और अपने प्रोश्यों को भी अपने समन प्यार करो यह थी बाइविल में सबसे बड़ी आग्याएं प्रवो की प्रवो एशु सबसे बड़ी आग्याएं के बारे में हमें यही बताते है तो दोस्तो हम उमीद करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आया तो दोस्तो यह वीडियो अगर आपको पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल को भी हो सके तो सब्सक्राइब कर लेजिए क्योंकि हम इसी तरह की बाइविल के वच्चन के साथ रोजन हम इश्वर के वच्चन के साथ आपके समक्ष आते रहेंगे धन्यवाद